Analysis of qualitative data. Analysis of qualitative data can be in many forms. पहले तो ये समझ लें Qualitative Data क्या होता है, और हमने पहले क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव रिसर्च मेथड्स की बात की थी। इसमें वर्ड्स होते हैं, उसमें आपको स्कोर्स या नंबर्स होते हैं जब आपने एनालिसिस करनी। तो दो तरह के क्वालिटेटिव एनालिसिस की हम बात करते हैं। एक है कंटेंट एनालिसिस। आर्काइवल रिसर्च की हमने बात की थी कि कोई भी रिकॉर्ड हो, कोई डायरीज हो, कोई अखबार हो, कोई डॉक्यूमेंट्री हो, कोई हिस्टोरिकल रिकॉर्ड हो, कोई गवर्नमेंट का रिकॉर्ड हो, न्यूज़पेपर के आर्टिकल हो, टीवी का कोई कंटेंट हो, शो का, वो सब आर्काइवल होता है क्योंकि आपने इकट्ठा नहीं किया, वो पहले से मौजूद है। तो इसमें भी कंटेंट एनालिसिस करते हैं। मैं मिसाल देती हूँ कि हमने ये देखना है कि स्पोर्ट्स के कितने इवेंट हुए हैं पंजाब में गर्मियों में से लेके सर्दियों तक, ठीक है, और उसको हम कंपेयर कर रहे हैं किसी और जगह से, और ये गवर्नमेंट को एक रिपोर्ट पेश कर रहे हैं या एक अपनी रिसर्च कर रहे हैं कल्चर की कि लाहौर में कितने कल्चरल फेस्टिवल होते हैं या स्पोर्ट्स फेस्टिवल होते हैं। अच्छा, अब आपने जब उनकी एनालिसिस करने हैं तो आपने उसके लिए कोई पॉइंटर्स अपने रखने हैं कि हमने ये देखना है कि कहाँ हुआ, किस किस्म की स्पोर्ट थी, कितने लोगों ने हिस्सा लिया और उसके बारे में जो है वो जीती, कौन सी टीम जीती, जो भी इंफॉर्मेशन आपने लेनी है आपने उसकी एक दो तीन चार पॉइंट्स है और आपने उसके हिसाब से उस सारे को हम अंडरलाइन करते हैं। अच्छा, इस जगह हुआ था, ये हुआ था, ये वजह थी, ये मेथड यूज़ हुआ था, फलां टीम जीती थी, और उसको आप इस तरह ऑर्गेनाइज कर लें और फिर आप उसको बस पेश कर देते हैं ग्राफ की शक्ल में, ताकि डाटा जो है वो ज़रा आप ये समझे कि वो उसको उसमें कोई इंटरप्रिटेशन नहीं होती, वो मेनली डिस्क्रिप्टिव होता है, लेकिन आपको वो ट्रेंड नज़र आ जाते हैं और डाटा को समराइज़ करके आप ब्रीफ करके पेश कर सकते हैं। तो इसको सिस्टमेटिकली कैटेगरीज में डाला जाता है और फिर उसके कंटेंट को एनालाइज किया जाता है और अगर हम कोई ख़ास बिहेवियर देख रहे हैं तो उसके तमाम पहलुओं को देखा जाता है। फिर कुछ नतीजे निकाले जा सकते हैं, कंक्लूजन ड्रॉ की जा सकती हैं और हम ऑब्जेक्टिवली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि इस कंटेंट में स्पेसिफिक किस्म की क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं, लंबा है कि छोटा है।
कितने अल्फाज इस्तेमाल किए गए। हमने मसलन एक रिसर्च की कि आपने पिछले एक महीने में किसी पे शाउट किया हो, ठीक है, उसे कोई बुरा लफ्ज़ कहा हो, तो क्या बात हुई थी, उसने क्या कहा था, आपने क्या कहा था और मामला ख़त्म कैसे हुआ। तो कुछ लोगों ने उस पर बिल्कुल दो लाइनों में कि वो ड्राइवर अनॉय कर रहा था, मैंने उसको शाउट किया, और कुछ लोगों ने लंबी कहानी लिखी हुई थी। तो हमने ये भी देखा कि नंबर ऑफ वर्ड्स कितने थे, फिर किसके ऊपर वो कर रहे थे, रिसिपिएंट कौन था। तो सबसे कम जो निकला वो ये थी कि मदर या पेरेंट्स के ऊपर ना शाउटिंग आमतौर पे बच्चे नहीं करते, इक्का दुक्का था और वो भी यूके के सैंपल में, लेकिन ज़्यादातर अपनी एज के लोगों पे। और सबसे ज़्यादा लड़ाइयाँ जो है आपस में जो बातें कहना बनाना हो रहा था वो बहन भाइयों में, क्योंकि घर में एक जगह पे रहते हैं। फिर मसला था क्या जिसको उन्होंने कहा, वो डिस्प्यूट किस किस्म का था, मेरी चीज़ इस्तेमाल कर ली, टीवी का रिमोट ले लिया, मेरी बात किसी को बता दी, वगैरह वगैरह। तो हमने ये इस तरह कंटेंट एनालिसिस के उनके जवाबात के जो उन्होंने हमारे सवाल के दिए। तो ये तो एक खुद हमने सवालनामा तैयार किया था। आर्काइवल में ये होता है कि आपके पास जितनी खबर या जितना डॉक्यूमेंट्री या जो भी कुछ चीज़ मौजूद है रिकॉर्ड में, आप उससे आगे नहीं हट सकते, तो जितनी इंफॉर्मेशन होती है वही ली जाती है। फिर उसमें से नतीजा निकाला जाता है। हमने ये नतीजा निकाला कि ज़्यादातर जो झगड़े हैं घर में वो छोटी छोटी बातों पे हो रहे हैं और जितना ऊंचा बोला जाता है उतना झगड़ा बढ़ता है। तो ये तो नतीजा निकला। इसी तरह हमने यंग क्रिमिनल्स पे पीएचडी की अभी एक रिसर्च कर रहे थे जुवेनाइल पे, तो एक सवाल ये था कि क्या आप दोबारा जुर्म करोगे और जुर्म करने तक पहुँचे कैसे। तो नतीजा ये निकला कि जो जितनी दफ़ा कर चुके थे उतना ही उनका इरादा बढ़ता गया और वो आदी मुजरिम बनते जा रहे थे। और उसके अलावा जो जिन वजहों से हुआ था उसको भी एनालाइज किया गया। अब ये प्रिजन के रिकॉर्ड थे, जेल के रिकॉर्ड थे, तो ये इसमें हम कोई चेंज नहीं कर सकते, जो कुछ हमें दिया गया हमने उसी में से अपने कंटेंट एनालिसिस करने। इसके ख़ास गोल होते हैं, इसके ख़ास पॉइंट्स होते हैं, ऑब्जेक्टिव, थीम्स और कोई चीज़ें आपके माइंड में होती हैं। अब लाइव ह्यूमन बिहेवियर का भी कंटेंट को आप देख सकते हो, जैसे ड्रामा चल रहा है या कोई किसी कॉन्फ्रेंस में है, मीटिंग में है और वो क्या क्या कर रहे हैं, लेकिन आपके पास अपना नोट करने के लिए एक टेम्पलेट बनाना चाहिए कि मैंने क्या नोट करना है, ये हो रहा था, नहीं हो रहा था। आप ड्रामा, मूवीज़, फोक टेल्स, कहानियाँ, बच्चों की कहानियाँ, दास्तानें, स्कूल की टेक्स्ट बुक, करिकुलम की advertisements, magazine, poetry, scientific journals, किताबें, ये सब होती।
मसलन बच्चों की टेक्स्ट बुक में जेंडर की जब मिसाल दी गई है तो उनकी इक्विटी, जैसे औरत भी डॉक्टर है, औरत भी ड्राइवर है, मर्द भी ड्राइवर है, मर्द भी डॉक्टर है, एंड इक्वालिटी कि दोनों को एक जैसी तनख्वाह मिल रही है, इसकी कितनी रेफरेंस मौजूद हैं, ठीक है। फिर टीवी प्रोग्राम्स में कि वो ख़वातीन को किस तरह पेश करते हैं। इश्तहारों के एनालिसिस बड़े ज़बरदस्त होते हैं कि हमेशा जब हम ऑयल का, सोप का, वॉशिंग पाउडर का इश्तहार दिखाते हैं तो बहुत खाते पीते लोग दिखाते हैं। कुछ इस बात की वजह से इन्होंने ये देखा कि कम करना चाहिए और आम एवरेज भी दिखानी चाहिए। फिर स्टेप्स ही होते हैं कलेक्ट करना डेटा, फिर उनको हम ट्रांसक्राइब करते हैं अगर इंटरव्यूज़ हों या जो भी चीज़ हो। फिर उस Qualitative Data की कोडिंग करते हैं और उसको कोड दे देते हैं ना कि, और कोड की की डेफिनेशन भी होती है कि कोड वन टू थ्री है, तो अगर ये मौजूद है, कम मौजूद है, ज़्यादा मौजूद है, उस तरह से कोडिंग होगी। फिर हमें उसमें से थीम्स नज़र आ रही होती। हमने मेडिकल एक किसी डिजीज़ पे किया तो उसमें जो थीम निकली वो ये कि लोगों की अंडरस्टैंडिंग, अपनी ज़ाती सेहत, और तीसरा ये कि ट्रीटमेंट में फेथ। तो ये तीन थीम्स निकल आई मेडिकल पेशेंट की। उसके बाद हम उन रिजल्ट्स को इकट्ठा करते हैं और फिर उनको लिखते हैं। आगे चल के जब मैं रिसर्च स्टडीज़ प्रेजेंट करूँगी तो उससे आपको एक्चुअल पब्लिश, तो उससे आपको ये जो मेथड्स हैं ये क्लियर होते जाएंगे कि किसी ने कोई टॉपिक लिया तो उसको कैसे किया। दूसरी जो Qualitative एक अप्रोच है इसमें कंटेंट एनालिसिस यूज़ होते हैं, वो ग्राउंडेड थ्योरी है। ग्राउंडेड थ्योरी ये होती है कि डेटा से आप थ्योरी बनाते हैं, थ्योरी से डेटा की तरफ नहीं जाते। ये थ्योरी की जनरेशन के लिए होती है। तो आपका जो भी आइडिया या थ्योरी बनती है वो ग्राउंडेड होती है, बेस्ड होती है उसके अंदर, डेटा के अंदर। आप कोई सवाल लेके नहीं चलते, आप बस एक इन्वेस्टिगेशन लेके चलते हैं, एक आइडिया लेके चलते हैं कि चलें देखें इसमें से क्या निकलता है। किसी कल्चर में शादी की रस्में क्या होती हैं, डेथ की रस्में क्या होती हैं, इस तरह की उन्होंने की ग्राउंडेड थ्योरी में रिसर्च और उसके ज़रिए उन्होंने पूरी थ्योरी बनाई कि जो भी रस्में होती हैं वो इंसानों की कोई ज़रूरतों को मुकम्मल कर रही होती हैं, उनकी ज़रूरत होती है। ये social relationship, behaviour, group, social processes उनमें इस्तेमाल होती है। ग्राउंडेड थ्योरी में भी वही होता है, डेटा कलेक्शन होते हैं, एनालिसिस होते हैं, कैटेगरीज बनाते हैं, सब थीम्स बनाते हैं, एब्स्ट्रैक्ट कैटेगरीज भी होती हैं, जैसे।
आज़ादी की ख्वाहिश, अब ये एब्स्ट्रैक्ट है, जबकि घर से कितनी दफ़ा बाहर निकले ये कॉन्क्रीट है। तो ये दोनों तरह की चीज़ें होती है। थ्योरेटिकल सैम्पलिंग करते हैं ताकि हम अपनी कैटेगरीज को रिफाइन कर सकें। और इसमें मेमोज भी होते हैं कि आप खुद ही लिखते जाते हैं कि मैंने ये बात की थी, ये मैंने सुनी थी, मैंने इंटरव्यू किया था, साइड पे नोट लिख लिया कि मुझे इस बात की तरफ दोबारा आना है और पूछना है। ये बड़ा क्रिएटिव प्रोसेस है। फिर जब आप वो अपनी कैटेगरीज कर लेते हैं तो आप उनको एक थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क में इकट्ठा करते हैं कि इन सारी तस्वीर से ये वाली बात समझ में आई है। तो मेरे ख्याल में ग्राउंडेड इन डेटा थ्योरी जो उभर रही है वो इस तरह की बनी।